अबे यार ये तो क्या ही सुनने को मिल गया। अभी ये कंफर्म चीज नहीं है, लेकिन ये पता चला है कि WWE और CM Punk के बीच अभी ये जो डील हुई है ना, उसमें एक ऐसी चीज भी डाली है, बिहेवियर क्लॉज भी। इसका मतलब ऐसा कि बिहेवियर भी कुछ ऐसा रहना चाहिए, अगर ऐसा वैसा नहीं होता तो वैसा वैसा हो जाएगा। तो ये चीजें भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर डाली गई हैं। और मैं आपसे कहना रहा था कि यार मतलब मैं अगर मेरे को अगर कोई कोई पैसे भी देने पड़ जाए ना उस वीडियो को देखने के, जो जिसमें CM Punk और ट्रिपल एच आपस में डील कर रहे हैं, तो वो देखने में बड़ा मस्त होगा। अभी फाइटफुल ने बताया है, कंफर्म नहीं किया कि क्या ऐसा हुआ है या फिर नहीं, बट मुझे ऐसा लगता है भाई ऐसा तो हो नहीं सकता कि इनके बीच में बात ना हुई हो कि जब हम साइन कर लेंगे तो उसके बाद किसका बिहेवियर कैसा रहेगा, पंक वैसा नहीं होना चाहिए, पंक ने कहा होगा ट्रिपल एच ऐसा नहीं होना चाहिए, म्यूचुअली कुछ तो डिसाइड हुआ होगा। और इस बात में मुझे काफी हद तक जो है रियलिटी लगती है। और एक रियलिटी ये भी है कि आने वाली video. Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। और आज सबसे पहले शुरुआत करते हैं मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप के साथ। कल वाली वीडियो में तो आप लोगों ने भर भर के बोला भाई रॉ की व्यूअरशिप बताओ, तो उस टाइम तक रॉ की व्यूअरशिप आई नहीं थी, इसलिए मैंने आपको नहीं बताई है। चलो एक बार गेस करना कमेंट में आपको क्या लगता है मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप कितनी होगी, और बिल्कुल सही सही करना क्योंकि CM Punk आए थे ये सब की वजह से। तो भाई साहब मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप इतनी आई है कि मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप आई ही नहीं है, इतनी ज्यादा व्यूअरशिप आई कि वो व्यूअरशिप काउंट ही नहीं हुई। मतलब कई बार ऐसा होता है कि जब व्यूअरशिप बहुत ज्यादा आ जाती है ना तो वो नंबर्स ही काउंट नहीं हो पाते, वो मशीन वगैरह फेल हो जाती हैं। इस हफ्ते की जो मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप है वो है 1.884 मिलियन व्यूअर्स, यानी कि ये मामला 2 मिलियन से नीचे ही रहा है। लेकिन अगर मैं आपको जंप बताऊं तो ये 400 के न्यू व्यूअर्स का है। और इसके साथ ही साथ ये जो नंबर्स हैं पिछले साल के कंपैरिजन में और लास्ट टाइम जो ऐसी रॉ की व्यूअरशिप आई थी उससे बहुत ज्यादा है। इवन मैं आपको यही बताता हूं कि सबसे ज्यादा पीक व्यूअरशिप का टाइम कौन सा था, नहीं ये CM Punk वाला नहीं है, जो Randy Orton और रिया रिप्ली का सेगमेंट था उसको 2 मिलियन से ऊपर लोगों ने देखा था। जस्ट 2 मिलियन और 2.1 मिलियन के बिल्कुल बीच में जो नंबर्स थे वो थे। और जब CM Punk का प्रोमो चल रहा था तो उस टाइम पे जो व्यूअरशिप है वो थी 1.768 के। CM Punk ने इसके ऊपर रिएक्शन भी दिया है, देखो उन्होंने अपनी इंस्टाग्राम की स्टोरी में डाला हुआ है जहां पर वैरायटी ने ये पब्लिश किया था कि CM Punk Randy Orton boost Monday Night Raw ratings 29%, और इस पर उन्होंने रिएक्ट किया और साथ में उन्होंने Randy Orton को मेंशन भी किया। अब देखो अगर मैं अपना ओपिनियन इसके ऊपर बताऊं तो व्यूअरशिप तो यार कम है ये ऐसा लग रहा है, क्योंकि जो लग रहा अगर वैसे परसेंटेज वाइज देखा जाए तो 400 के नंबर्स बड़े हैं जो कि 25% के आसपास होंगे WWE के टोटल व्यूअरशिप के। तो एक रॉ के एपिसोड में इतना जंप आना बड़ी बात है। लेकिन बहुत सारे लोग ये सोच रहे थे कि भाई 5 मिलियन आ जाएगी, मेरे को लग रहा था मैक्सिमम अगर बिल्कुल भी कुछ भी हो जाए तो भी 3 मिलियन से ऊपर तो जाएगी नहीं, लेकिन मेरा भी जो आंकड़ा है बहुत पीछे रह गया था। तो मेरे को ऐसा पर्सनली लगा, देखो मैं मेरे को लग रहा, मैं नहीं कहता कि हर किसी को ऐसा लग रहा होगा, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि व्यूअरशिप के नंबर थोड़ा सा कम है। बट अच्छी बात यह होगी कि अगर अब ये व्यूअरशिप कंसिस्टेंट रहती है और ये बढ़ती है, क्योंकि ये भी तो है ना कि एक बार में हर किसी को थोड़ी पता चलेगा कि भाई CM Punk आ गया है। CM Punk अभी तो भाई एक हफ्ते बाद ही भूले भटके किसी को पता चलेगा कि भाई WWE में CM Punk आ गया है, तो ये भी एक रीजन होता है। बाकी आप बताना मुझे कि आपको नंबर्स ये ज्यादा लगे या फिर कम लगे या फिर ठीक है, या आने वाले कुछ हफ्तों का आप वेट करोगे उसके बाद कमेंट करोगे CM Punk का रेटिंग्स में इंपैक्ट डालने के, के लिए क्या भी क्या सारा सीन है। WWE ने अभी वैसे कोडी रोड्स नहीं बोल दिया था, लेकिन WWE ने ऑफिशियली इस ग्राफिक को डाल के सब कुछ अनाउंस कर दिया है। रॉयल रंबल 27 जनवरी को होने वाला है और क्योंकि कोडी रोड्स ने अपने आप को पहला जो है डिक्लेयर किया था इसके लिए, तो उसका ग्राफिक भी है यहाँ पे। तो अब जो है रॉयल रंबल के लिए WWE सारा अपना मामला शुरू कर देगी। अभी ऐसा अजीब सा लग रहा है कि रॉयल रंबल होने में तो अभी ऑलमोस्ट दो महीने के आसपास है, क्योंकि दिसंबर पूरा जाएगा, फिर जनवरी भी पूरा जाएगा और उसके बाद एंड में जाके होगा। लेकिन इसकी हाइप इसलिए WWE को बनाने में अच्छी हेल्प मिलेगी और जो साइड मिशंस हैं, जो साइड स्टोरी लाइंस हैं, उसके ऊपर भी WWE फोकस करेगी और उसको देखने में भी कई बार बहुत ज्यादा मजा आता है। AEW dynamite की भी बात कर लेते हैं गाइस, तो एडम कोपलैंड यानी कि एज और क्रिश्चियन केज, इनकी जो फ्यूड चल रही चल रही है, इसका फाइनली जो मैच है वो अनाउंस हो गया है। और ये जो मैच है इनका ये होगा छह दिसंबर को होने वाले मॉन्ट्रियल में AEW dynamite के शो पर। इवन गाइस ये इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि 2010 के बाद ये इनका पहला मैच होने वाला है। तो यहाँ पे जो प्रोमो में बात भी बोली थी ना उन्होंने, क्रिश्चियन केज ने आपको याद होगा बोला था कि गो एफ योरसेल्फ, ऐसा करके उन्होंने एज को बोला था। तो आज भी उन्होंने जो सुते हुए क्रिश्चियन केज जब पड़े हुए थे जमीन में, तो उसके बाद उन्होंने जाते जाते बोला कि ओ मैं तो कहना ही भूल गया था, गो एफ योरसेल्फ। तो फाइनली इनके बीच मैच होने वाला है। डेफिनेटली ये तो इसमें इसमें तो बहुत इंटरेस्टेड रहूंगा और बताऊंगा भी आपको कि क्या सीन रहा है इनका। एज का रन तो जितना देख के लग रहा है अच्छा है और वो उसको एंजॉय भी कर रहे हैं। CM Punk की नई मर्चेंडाइज भी WWE ने निकाल दी। नई मर्चेंडाइज तो क्या है, हुडी है और इसमें जो है आगे पीछे ऊपर नीचे जो जो CM Punk का प्रिंट है वही इन्होंने करके रखा हुआ है। और WWE लगातार अब जो CM Punk के जो लोगो डिजाइन है उसके अलग अलग तरीके की मर्चेंडाइज जो निकालती रहेगी। इवन WWE कुछ वियर्ड कारनामे भी करती है, वो चड्डी और मोजे भी बना देते हैं कभी कभी। पहले ऐसा करते थे, अब थोड़ा सा कम होता है वो। इवन अभी भी वेबसाइट पर होंगे WWE की कुछ ऐसी चीजें, तो जितना ज्यादा होगा वो प्रोडक्ट वगैरह निकालते रहेंगे CM Punk के। और ये तो मैंने आपको बता दिया कि CM Punk जो है ऑलरेडी वापस आने के बाद से नंबर वन मर्चेंडाइज सेलर बन चुके हैं। अगली स्टोरी है गाइस एक गुड न्यूज, और मैंने अलेक्सा ब्लिस के बारे में आपको कुछ नहीं बताया था क्योंकि मेरे को लग रहा था यार लोग परेशान हो जाएंगे, लोगों की जल जाती है थोड़ी सी सुन के कि है ना, समझ रहे हो आप सारा सीन, बट मजाक को साइड में रख के बताता हूँ आपको। अलेक्सा ब्लिस का जो बेबी है वो इस दुनिया में आ चुका है और उन्होंने अपनी डॉटर का जो बर्थ है उसको अनाउंस किया है। तो अब अच्छी बात है कि यहाँ से अब उनका सारा कुछ ना जो प्रेगनेंसी के बाद की सारी चीजें हैं वो सब चलेगा रूटीन, एंड then वापस से वो WWE में आ जाएंगे। यूजुअली जो टाइम फ्रेम रहता है यार इनकी रिकवरी बड़ी जल्दी हो जाती है, पाँच छः महीने के अंदर भी ये सब कुछ कर लेते हैं। तो अगर बिल्कुल फास्ट से फास्ट भी आना चाहती हैं अलेक्सा ब्लिस तो आधे साल के आसपास का टाइम उनको लग सकता है। एंड बाकी तो खुशियाँ मनाओ, लड्डू वड्डू बांटो, ये लोग नहीं अपने लिए नहीं इनके लिए कह रहा हूँ। CM Punk की बात करते हैं गाइस, तो CM Punk के बारे में पीडब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से ये रिपोर्ट है कि CM Punk एक फ्री एजेंट है, यानी कि किसको मेरे से पूछ भी रहा था कि वो रॉ के सुपरस्टार हो गए हैं क्या, तो अभी ये रिपोर्ट में पता चला है कि ना वो रॉ के सुपरस्टार है ना वो स्मैकडाउन के सुपरस्टार हैं, वो फ्री एजेंसी वाला स्टेटस अपने साथ लेके चलते हैं, यानी कि वो एक फ्री एजेंट है। और गाइस मैं आपको यही बताता हूँ कि बूजर बी डब्ल्यू जिनसे पूछा गया कि क्या अगले स्मैकडाउन में CM Punk आने वाले हैं, तो उन्होंने इस पर बोला कि वो अभी इस पर कोई जवाब आने का वेट कर रहे हैं। यानी कि ये भी बहुत हद तक पॉसिबल है कि आने वाले एपिसोड में तो नहीं बोलूंगा मैं, लेकिन आने वाले आने आने के वाले वाले एपिसोड में CM Punk स्मैकडाउन में आ सकते हैं और कोई बहुत हैरानी की बात आपको होनी नहीं चाहिए, क्योंकि अभी डब्ल्यू डब्ल्यू ने जिस तरीके से हमको CM Punk को दिखाया मंडे नाइट रॉ में, कोई ऐसी क्लियर डायरेक्शन थोड़ी पता चली थी कि वो इस सुपरस्टार के पीछे जा रहे हैं या फिर उनका ये प्लान है, पता हमको है, लेकिन अभी डब्ल्यू डब्ल्यू ने उस तरीके से दिखाया नहीं है, तो इसलिए हमको थोड़ा सा भी चीजों में वेट करना पड़ेगा। और अच्छी बात यह है कि जब डब्ल्यू डब्ल्यू को जरूरत पड़ेगी CM Punk को स्मैकडाउन में लेके जाने की, जब वहां जरूरत है तो वहां काम कर सकते हैं, और जब मंडे नाइट रॉ में लाने की जरूरत पड़ेगी तो ऑब्वियसली फिर वो मंडे नाइट रॉ पर वर्क करेंगे। बट मैं ये चाहता हूं कि एक बार CM Punk की प्रेजेंस की वजह से दो मिलियन से ऊपर मंडे नाइट रॉ की अगर व्यूअरशिप चला जाए तो उस नंबर को देखने में मजा आएगा, आ, हमें तो क्या ही फर्क पड़ेगा, लेकिन हाँ फिर भी ऐसा लगेगा कि चलो अब कुछ सीरियस चीज हो रही है जिसकी वजह से वहां के फैंस ने भी शो को देखने के लिए ट्यून किया है। ये सब मेरा आपसे क्वेश्चन है अब, क्योंकि 2023 का जो सारे के सारे प्रीमियम लाइव इवेंट है वो खत्म हो चुके हैं, मैंने ट्विटर पर ही क्वेश्चन देखा तो मैं तो आपसे पूछ लेता हूँ, आपके हिसाब से बताना सबसे बढ़िया आपको प्रीमियम लाइव इवेंट कौन सा लगा। मैं आपको अपना बताऊं तो क्योंकि पूरे साल में बहुत कुछ हुआ है, लेकिन सिर्फ एक सबसे बड़ी चीज जिसका 10 साल से वेट हो रहा था वो CM Punk का रिटर्न था, तो अकेली उस चीज ने मैं बोलूंगा कि मेरे लिए मेरा फेवरेट जो इस साल का सबसे बढ़िया प्रीमियम लाइव इवेंट है उसको बना दिया है। बाकी रेसलिंग वाइज में डेफिनेटली हो सकता है दूसरे premium live premium live event pick करूं, लेकिन सिर्फ एक बोलना तो मेरे लिए तो सर्वाइवर सीरीज होगा। बाकी आप लोग बताना, अगर कोई सर्वाइवर सीरीज से अलग हटके बोल रहा है तो मैं उसके पीछे एक्सप्लेनेशन भी जानना चाहूंगा कि ऐसी क्या चीज लगी फिर आपको कि आपने CM Punk से ऊपर किसी और चीज को रखा, क्योंकि वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। ऑब्वियसली हो सकता है, बट बताना जरूर आपको क्या लगता है। अगली story W W A W C M Punk और ब्रायन डैनियलसन यानी कि डैनियल ब्रायन से रिलेटेड है। तो आपको पता ही है कि ए डब्ल्यू ने जो है कॉन्ट्रैक्ट से रिलीज कर दिया था CM Punk को, जो उन्होंने बैक स्टेज कांड किए थे, और जो CM Punk ने वहां पर कांड किया उसको डिफेंड नहीं किया जा सकता। एक तो हमको स्टोरी भी नहीं पता, तो ना हम इस साइड रह सकते हैं ना उस साइड रह सकते हैं, लेकिन CM Punk के पास में जो चीजें हुई है उसके बेसिस पर हम ये जरूर कह सकते हैं कि ऐसा तो हम ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल भी CM Punk की कोई गलती ही नहीं होगी, तो बहुत कह सकते हैं वो सकते हैं हो गया। लेकिन मैं आपको बताता हूँ, फाइटफुल ने यह रिपोर्ट किया है कि ब्रायन डैनियलसन गए थे सबसे पहले जो एडब्ल्यू के पास उनकी जो पूरी कम्युनिटी है, और उनके जाने के बाद फिर ये डिसीजन हुआ कि CM Punk को डब्ल्यू एडब्ल्यू के कॉन्ट्रैक्ट से रिलीज किया गया, फायर किया गया। ये कुछ सीन मैं ऐसे समझ रहा हूं कि डैनियल ब्रायन को भी बुलाया गया होगा कि भाई जरा आओ देखो ये सिचुएशन है, ये माहौल है, तुम थोड़े पुराने आदमी हो, जरा बताओ इसके ऊपर क्या करना चाहिए। तो जो बेस्ट उस समय डिसीजन था वो शायद मिलकर लिया गया और फिर एडब्ल्यू ने जो है फायर किया था CM Punk को। अब इसकी वजह से थोड़ा बहुत लोग ब्रायन डैनियलसन के अगेंस्ट बोल रहे हैं कि यार ऐसा कैसे कर दिया इस बंदे ने, तो मुझे नहीं लगता कुछ गलत किया, क्योंकि अगर सच में कुछ गलत किया CM Punk ने तो फिर भाई ये चीज होनी ही थी। और जो लोग कह रहे हैं गलत किया, भाई उनको तो खुश होना चाहिए क्योंकि वो गलत करने की वजह से ही आज वो डब्ल्यू डब्ल्यू में है। बट यस, यहाँ पर एडब्ल्यू फैंस को कुछ नहीं मिला, उनके लिए सारी चीजें अगेंस्ट में ही हो गई। और जो हमारी अगली स्टोरी है वो भी एक एडब्ल्यू के फैन से रिलेटेड है। और भाई साहब जरा ये देखो ये क्या चल रहा है, ये किसी बंदे ने, अब ये पता नहीं वीडियो ऐसे वायरल हो रही है, ये इस वजह से हो रही है कि एडब्ल्यू का जो फैन है उसने टी शर्ट ही जला दी पूरी CM Punk की। वो इतना ज़्यादा गुस्सा है कि भाई ये बंदा डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में चला गया। ये यही वाले फैंस मुझे बहुत बुरे लगते हैं। जैसे मैं भी आपको बताता हूँ, मैं इतना ज़्यादा कोई हेविली एडब्ल्यू फॉलो नहीं करता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उनको बोलता हूँ अरे भाई तुम बेकार हो। मेरे इंटरेस्ट के हिसाब से, मेरे टेस्ट के हिसाब से जो चीज़ है मैं उसकी तारीफ करता हूँ। बाकी वहाँ पर भी कुछ अच्छा होता है, जैसे भी बताया क्रिश्चियन केज और एज वाला, तो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। लेकिन ये क्या है भाई, तुमको क्या डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से पैसे मिल रहे हैं, तुमको क्या एडब्ल्यू की तरफ से पैसे मिल रहे हैं, पता नहीं ये ऐसे लोग ये दलाल क्यों बने रहते हैं, ये मेरी समझ से बाहर रहता है। तो ये कोई बंदा कर रहा है भाई, चलो ठीक है, ऐसा करके अगर इसको सेटिस्फैक्शन मिल रही है तो बढ़िया है। बाकी आप बताना इस फैन के अंदर के दिमाग की अगर सोच विचार और मंत्रणा अगर आपको कुछ समझ में आ रही हो तो। अगली स्टोरी Drew McIntyre से रिलेटेड है। और भाई साहब ये Drew McIntyre जो है हमारे, जब से ये हील या जो भी इन्होंने किया, मुझे नहीं पता क्या किया, किसी को नहीं पता वो क्या कर रहे हैं अपने कैरेक्टर के साथ, आखिर ट्विटर पर इंस्टाग्राम पर इतना एक्टिव कैसे हो गया बंदा, वो भी बड़ी बड़ी बातों के साथ। तो सबसे पहले तो उन्होंने इस फोटो को पोस्ट किया जो कि उन्होंने सिर मारा था अपना, धाड़ बिल्कुल हेडबट मारा था, और उसके बाद तुरंत ही उनका खून निकल गया था। उस फोटो को शेयर किया और कैप्शन है look in my eyes what do you see. अभी आपको पता है cult of personality CM Punk का थीम सॉन्ग है, तो यहाँ पर अब CM Punk आ गए हैं, तो Drew McIntyre भी कह रहे हैं कि हाँ भाई चल आजा, मैं भी, मेरे को भी कुछ कुछ बातें करनी है तेरे साथ, जरा देख लेते हैं। पता नहीं ये क्या टीज करना चाह रहे हैं वो। अभी Drew McIntyre और CM Punk डेफिनेटली एक ऐसी फ्यूड है जो कि होगी डब्ल्यू डब्ल्यू में, क्योंकि हर एक टॉप लेवल का सुपरस्टार CM Punk के सामने तो आने ही वाला है। और जो कॉन्ट्रैक्ट भी है CM Punk को, मैंने आपको बताया अपनी वीडियो में कि थोड़ा सा लंबा वाला चलने वाला है, तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फ्यूड रहेगी। और ऑलरेडी फैंस इसके लिए काफी हाइप भी हो गए हैं, सत्ताईस हजार से ऊपर इस ट्वीट के ऊपर लाइक है, तो फैंस का जो इंटरेस्ट है वो आप यहां से समझ सकते हो। रॉयल रंबल मैच की बात करते हैं, विमेंस रॉयल रंबल मैच की बात करते हैं, तो सबसे पहली बार मैं आपको बताने वाला हूं सबसे फेवरेट नेम जिसको अभी अर्ली डिस्कशन में रखा जा रहा है इस मैच के लिए, तो वो नाम है बेली का, कि वो विमेंस रॉयल रंबल मैच जीत सकती है। और इसके पीछे इतनी बढ़िया स्टोरी है ना, बेली को इतने टाइम से हरवाया जा रहा है, क्यों ना सीधा उनको विमेंस रॉयल रंबल मैच जितवा दिया जाए, तो वो जो सारे उनकी हार होगी मेरे ख्याल से वो जस्टिफाइड हो जाएगी उनकी रॉयल रंबल की विक्ट्री से। और ये भी हमको पता है कि ईओ स्काई के पास चैंपियनशिप है, तो क्या पता ईओ स्काई वर्सेस बेली का कुछ सीन बन सकता है। तो किसी भी एंगल से, किसी भी डायरेक्शन से डब्ल्यू डब्ल्यू जा सकती है, बट यस बेली को इस समय इंटरनली ऐसे पिच कर रहे हैं कि वो जो है विमेंस रॉयल रंबल मैच जीत सकती हैं। क्या आप खुश हो गए उनकी इस विक्ट्री से? नेक्स्ट बात करते हैं 2023 के सबसे ज्यादा मैचेस करने वाले सुपरस्टार्स के बारे में, तो पूरी लिस्ट आप देख सकते हो, रेसल फीचर्स का ट्वीट है, जहां पर नंबर वन पर है कोडी रोड्स 99 मैचेस के साथ, जो कि 2023 खत्म होते होते ऑब्वियसली 100 हो ही जाएंगे। नंबर टू पर डोमिनिक मिस्टीरियो है 95 मैचेस के साथ, फिर सेथ रॉलिंस है 92, ऑस्टिन थ्योरी है 90 मैचेस और डेमियन प्रीस्ट एंड गुंथर के हैं 89 मैचेस। और मैं आपको एक बात बता देता हूं कि जब कोई सुपरस्टार को डब्ल्यू डब्ल्यू देखती है कि लगातार मतलब इतने सारे मैचेस होने का मतलब क्लियर है कि डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार के ऊपर रिलाई करती है, इसी वजह से ये शो पर टेलीविजन पर इतने सारे मैचेस कर पाया है। तो इनके फ्यूचर तो आप ब्राइट मान सकते हो। आप इनमें से कोई एक नाम भी उठा के बोल लो कि भाई जिसका आपको डाउट लग रहा है कि फ्यूचर नहीं है, थोड़ा सा भी ऑस्टिन थ्योरी की करंट बुकिंग को देख के लग रहा है, लेकिन मुझे लगता है ऑस्टिन थ्योरी में बहुत तगड़ी पोटेंशियल है। पिछले कुछ महीने डब्ल्यू डब्ल्यू ने शायद उनके ऊपर वेस्ट कर दिए हैं, ग्रेसन वॉलर के साथ आके शायद कुछ दोबारा से सीन बन रहा है, बट इस चीज के ऊपर डब्ल्यू डब्ल्यू को जितना जल्दी हो मेरे ख्याल से ध्यान दे देने की जरूरत है। और गाइस हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी एक ऐसी चीज है ना जो देख के, जो सुन के ही आपको आपके मुंह में पानी आ जाएगा, मतलब खाने की चीज नहीं भी है तब भी पानी आ जाएगा। और ये स्टोरी है Paul Heyman being the manager किस किस के, CM Punk, Roman Reigns and Brock Lesnar, और इनकी एक ऐसी फ्यूड जहां पर ये तीनों सुपरस्टार एक थ्री वे तरीके से किसी फ्यूड में इन्वॉल्व होंगे। बुली रे ने अपने पॉडकास्ट में इस बड़ी इंटरेस्टिंग बात को मेंशन किया कि क्योंकि Paul Heyman ने सबको मैनेज किया है तो WWE के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जहां पर ब्रॉक लेसनर का भी एक उनका पूरा एक एरा था Paul Heyman के टाइम में, तो आपको पता है Paul Heyman ने, Paul Heyman और CM Punk आपस में कितनी अच्छी इनकी दोस्ती आ रही थी, फिर वो कैसे एंड भी हुई, ब्रॉक लेसनर के साथ भी वही चीज हुई और अब रोमन रेंस के साथ भी है Paul Heyman. तो can you even imagine कि Paul Heyman है और तीन बंदे हैं और एक स्टोरी लाइन WWE हमको दिखा रही है। इसकी तो पॉसिबिलिटी इतनी है, वो भी तीन मेगा स्टार भाई। अभी ब्रॉक लेसनर यार रिटायर मत होना, ठीक है, तुम जो भी प्लान कर रहे हो इस चीज को एक बार हो लेने देना, उसके बाद हम पीसफुली कह सकते हैं कि अब आप रिटायर हो सकते हो। लेकिन मेरे ख्याल से ये बेस्ट फ्यूड हो जाएगी, बेस्ट मतलब वर्ड्स नहीं है इसको एक्सप्लेन करने के लिए, और ये होगी भी WWE में, मुझे ऐसे लगता है, क्योंकि इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी शायद ही ट्रिपल एच मिस करना चाहेंगे। बाकी गाइज आप भी इस वीडियो को लाइक किए बिना तो बिल्कुल मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ जो कि WWE में इंटरेस्ट रखते हैं। और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आपसे मजे ले लेगी।